हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो मैं ना अपने घर की सफाई कर रही थी, अचानक मेरी नज़र पड़ी मेरे इस प्लांट पर, जो कि succulent है और मैंने कुछ टाइम पहले ही लगाया है, एक्चुअली एक महीने पहले ही लगाया है। तो ये बहुत ही अच्छी कंडीशन में चल रहा था। फिर मुझे दिखाई दिया कि इसके पत्ते ना थोड़े गले से नज़र आ रहे हैं। जैसे मैंने उठाया ना तो इसमें बहुत सारे पत्ते जो थे वो गले हुए थे और ये इस तरीके से ना निकल जा रहे थे। क्योंकि मैंने नोटिस किया कि मैंने दो चार दिन से इसमें पानी डाला नहीं है, लेकिन इसकी मिट्टी सूख नहीं रही है। तो हो सकता है कि इसमें मेरी बेटी ने पानी डाल दिया हो, क्योंकि वो छोटी सी है और वो पानी डालती रहती है पौधों में। तो हो सकता है इसमें भी उसने पानी डाल दिया हो, मैं नहीं कह सकती। लेकिन इसकी सारी जड़ें जो है ना वो गल गई हैं ओवर watering की वजह से। और इसमें मैं पानी बहुत ही कम डालती हूँ, वीकली ही डालती हूँ। जब इसकी मिट्टी सूख जाती है तभी डालती हूँ, लेकिन फिर भी इसमें ओवर watering की वजह से इसकी सारी जड़ें जो है ना वो गल गई और सारे पत्ते भी इस तरीके से गल गए। तो मैंने अपना काम छोड़ करके सबसे पहले इसको किया और मैंने इसके जितने भी पत्ते गले हुए थे ना वो सारे हटा दिए, ताकि ये देख सकते हैं इसकी सारी जड़ें जो है ना वो सारी की सारी गल गई हैं। और मुझे नहीं पता ये सर्वाइव करेगा भी कि नहीं करेगा, क्योंकि मैंने succulent कभी नहीं लगाया है और ये पहली बार है जब मेरा ये succulent मैंने ख़रीदा है। और ये इतने टाइम से तो अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक से ये गलना शुरू हो गया। फिर मैंने इसको सारे पत्ते रिमूव करके और उसके बाद मैंने इसे लगा दिया है। और इसे मैंने ना ऐसी जगह रखा जहाँ इसे अच्छे से हवा लगे और इसका, इसकी मिट्टी जो है ना वो सूख जाए। और फिर मैं इसमें watering करूँगी, क्योंकि इसकी मिट्टी जो है वो अंदर तक गीली है और इसकी सारी जड़ें अंदर की जितनी भी थी ना वो सारी की सारी गल गई थी। तो मैंने इनको ना रिपोर्ट किया है। अब देखना यह है कि ये सर्वाइव कर पाता है कि नहीं कर पाता है। और मैंने इसे ना इंडोर में रखा हुआ है, वहाँ पर धूप भी आती है हल्की सी सुबह की, और दिन भर हवा भी लगती है, दिन भर की इसे लाइट मिल जाती है। और इसको मैंने फिर इसको ना इसी तरीके से रख दिया सारे पत्ते रिमूव करने के बाद। और बाकी जो इसकी दो अलग ब्रांचेस थी ना उनको भी मैंने ऐसे ही छोड़ दिया। और ये बड़े अच्छे से ग्रो कर रहा था, फिर पता नहीं क्या ही हो गया इसमें। और इसे मैंने ना थोड़ी देर के लिए, एक्चुअली शाम तक के लिए ना मैंने इसे बाहर ही छोड़ दिया, क्योंकि यहाँ पर धूप नहीं आती है बारह एक बजे के बाद से। तो मैंने इसे शेड में करके रख दिया ताकि इसकी मिट्टी जो है वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और अब देखना है कि ये मेरा सर्वाइव कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। और मैं इसे ना शेड में रख दूँगी थोड़ा, जहाँ पर इसे ना धूप ना लगे, हल्की फुल्की सी धूप लगे और ये दिन भर हवा इसको लगती रहे। क्योंकि कई बार इंडोर में ना क्या होता है कि जब लू वगैरह चलती है तो हम दरवाजे बंद करके रखते हैं, तो उसकी वजह से भी हो सकता है इसमें प्रॉब्लम आ गई हो। क्योंकि जब इनमें हवा नहीं लगेगी तो एयर सर्कुलेशन ना होने की वजह से ना मिट्टी जल्दी सूखती नहीं है। तो इसे उठा करके रख दिया मैंने इस कॉर्नर में और इसे मैंने ना फिर शाम को हटा दिया था। और अब ये बचेगा कि नहीं बचेगा इसकी अपडेट मैं आपको बाद में दूँगी। तो आज के लिए बस इतना ही। तो कभी-कभी ना हम सामने देखते रहते हैं और हमारा पौधा ख़राब हो जाता है, और यही मेरे इस प्लांट के साथ भी हुआ। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.